हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ सभी अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। गाइस, ये एक छोटी सी ही वीडियो रहेगी, ज़्यादा लेंथ ही नहीं होगी। इसमें मैं केवल आपको, मैंने अभी अभी अपने चैनल पर एशिया कॉन्टिनेंट कराया है टू वीडियोस में पूरा डिटेल से, पॉलिटिकल मैप ऑफ एशिया भी मैंने आपको कराया और उसके साथ दो वीडियो मैंने अलग से वाइट बोर्ड पर आपको कराई है। तो उन वीडियोस के बाद मेरा ये बनता है कि मैं आपको फिजिकल फीचर्स दिखाऊं एशिया कॉन्टिनेंट के अंदर। तो सबसे पहले तो आप वर्ल्ड के मैप पर देख लो एशिया कॉन्टिनेंट। वर्ल्ड के मैप पर ये आपका एशिया पड़ता है, ठीक है। यहाँ पर काफ़ी चीज़ें दी हुई भी हैं जो हम मैं आपको डिटेल में पूरे उसमें दिखाऊंगी भी, ठीक है। तो ये है आपका पूरा एशिया कॉन्टिनेंट, ये पड़ जाएगा इस तरीके से। सॉरी, ये भी आ जाता है अरेबियन पेनिनसुला भी, और ये दक्कन का पठार, और यहाँ से ऐसे ये पूरा आपका एशिया कॉन्टिनेंट आता है। और ये जो साउथ ईस्ट में जो आपके आइलैंड आते हैं ये भी एशिया कॉन्टिनेंट के अंदर ही शामिल किए जाते हैं, ठीक है। तो नियर अबाउट अगर हम बात करें तो ये वाला जो हिस्सा है ये हमारा पूरा एशिया कॉन्टिनेंट है, ठीक है। तो एशिया कॉन्टिनेंट मैंने पूरा डिटेल से पढ़ाया है। बस आज की क्लास में मैं आपको कुछ चीज़ें विजिबल कराना चाहती हूँ, कुछ फीचर्स आप कह सकते हो जो इम्पोर्टेंट है हमारे लिए। तो हाँ जी, तो, तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। तो यहाँ पर आप देख रहे हो, सबसे पहले तो एशिया की बात करें तो एशिया में आपका ये ये वाला हिस्सा ये आता है plateau of Iran. Plateau of Iran कह लो या अरब प्रायद्वीप भी इसे हम कह सकते हैं, ठीक है। प्लेट्यू ऑफ ईरान ये आता है plateau of Tibet. Plateau of Tibet, Tibet का पठार जो कि बहुत ही विस्तृत पठार है, पृथ्वी का सबसे विस्तृत पठार है। और यहाँ पर I don't know इन्होंने मेंशन नहीं किया है, पामीर का पठार भी होना चाहिए, पामीर के पठार से ही सारी, हाँ जी ये रहा, ये लिखा हुआ पामीर्स, ठीक है। तो ये है पामीर का पठार जिसे संसार की छत भी कहते हैं, पामीर की गांठ कहते हैं इसे, विश्व का सबसे ऊंचा पठार भी कहते हैं इसे, पामीर का पठार। और ये आ जाता है दक्षिण भारत का पठार, यहाँ पर आता है दक्षिण भारत का पठार, दक्कन का पठार भी इसे कहते हैं, प्रायद्वीपीय भारत का पठार भी इसे कहते हैं, प्रायद्वीपीय पठार, ठीक है। और इसके साथ साथ आपका यहाँ पर भी आ जाता है मंगोलिया के अंदर मंगोलियन प्लेट्यू यानी मंगोलियन पठार। जो मेन मेन प्लेट्यू वही करेंगे हम, हमें सारे प्लेट्यू पढ़ने की नीड नहीं है। मंगोलियन प्लेट्यू, ठीक है, मंगोलियन प्लेट्यू पठार पढ़ा रही हूँ मैं आपको। और उसके साथ साथ यहाँ पर मयन मैंने आपको म्यांमार में पढ़ाया था शान पठार, ये रहा शान प्लेट्यू, म्यांमार कंट्री के अंदर है शान प्लेट्यू, ठीक है। और मैंने चाइना के अंदर आपको यूनान प्लेट्यू पढ़ाया था और ये रहा है यूनान प्लेट्यू। तो म्यांमार कंट्री के अंदर शान प्लेट्यू, चाइना के अंदर यूनान प्लेट्यू, भारत का प्लेट्यू देख लिया, अरेबियन प्लेट्यू देख लिया आपने, तिब्बत प्लेट्यू देख लिया, ठीक है। जो मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेट्यू थे वो आप मैंने आपको दिखा दिए हैं। प्लेन एरिया की बात करें एशिया के, तो भाई एशिया का जो प्लेन एरिया ये है पूरा साइबेरियन प्लेन एरिया, ठीक है, ग्रेट साइबेरियन प्लेन एरिया, जिसमें यहाँ पे लिखा हुआ भी है west Siberian plain area, central Siberian Siberian plain area. ये आपको जो दिख रही है ये आई थिंक आपको चीज़ें विजिबल हो जाएं। हम्म, तो ये जो आपको दिख रही है ये वाली, ये है आपकी ओब नदी, ओब रिवर, ओब रिवर। और ये है भाई हमारी येनेसी रिवर, ये इस तरीके से यहाँ से आ रही है येनेसी रिवर। और ये है लीना रिवर, लीना, ठीक है। ये तीनों रिवर हैं जो मैंने आपको वहाँ मैप पर भी ड्रॉ की थी। ओब, येनेसी और लीना, तीनों की तीनों आर्कटिक ओशियन में गिर रही है। ऊपर देख लो लिखा हुआ है आर्कटिक ओशियन, आर्कटिक ओशियन में गिर रही है। और यहाँ पर आ जाता है आपका यूराल माउंटेन, जो कि यूरोप प्लस एशिया के बीच बाउंड्री भी बनाता है। इतनी बात समझ में आ गई प्लेन एरिया में, ठीक है। इसके साथ साथ, इसके साथ साथ मैंने आपको प्लेन एरिया में यहाँ पर भी बताया था, आई थिंक इन्होंने दिया होगा या नहीं, तो वो छोड़ो, ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी नहीं है। रिवर्स की बात करते हैं, एशिया की रिवर्स की बात करते हैं। कुछ रिवर्स तो मैंने आपको दिखा दी है। और ये है हुआंगो नदी, हुआंगो नदी जो कि चाइना की, चाइना का शोक कहते हैं, चीनी सभ्यता का पालना कहते हैं हुआंगो नदी। और ये आती है भाई आपकी ये, अ, यांगसी नदी, यांगसी रिवर जो कि एशिया की सबसे लंबी नदी है। ये है वो यांगसी नदी, एशिया की सबसे लंबी नदी जो कि ईस्ट चाइना सी में गिर रही है। ये रहा ईस्ट चाइना सी और ये है येलो सी। येलो सी में गिरती है हुआंगो नदी जो कि आपकी येलो रिवर के नाम से भी जानी जाती है। समझ में आ गया, ठीक है। ये है गोबी डेजर्ट, ये चाइना के अंदर है गोबी डेजर्ट और ये ठंडा डेजर्ट है, हॉट, हॉट डेजर्ट नहीं है, कोल्ड डेजर्ट है, इसको आप याद रखोगे, ठीक है। तो ये है आपका गोबी डेजर्ट। उसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ पर आपका सी की बात करते हैं, छोटी कर लेती हूँ थोड़ी स्क्रीन। हाँ जी, तो सी की बात कर लेते हैं। यहाँ पर आपको सी दिखेंगे, देखो बहुत सारे सी हैं। एक तो ये है सबसे ऊपर रूस है, ये आपका रूस कंट्री। रूस के साइड में यहाँ पर आता है sea of Okhotsk, sea of Okhotsk ये आती है जापान कंट्री। और जापान और एशिया के बीच में यहाँ पर पड़ता है सी ऑफ जापान, या तो जापान सी कह सकते हो या इसे ईस्ट सी के नाम से भी जाना जाता है, जापान ऑफ सी या ईस्ट सी। यहाँ पर आता है येलो सी, येलो सी जिसमें येलो रिवर भी गिरती है। ये आता है चाइना के ईस्ट में ईस्ट चाइना सी, चाइना के ईस्ट में ईस्ट चाइना सी। चाइना के साउथ में पड़ता है साउथ चाइना सी, ये रहा साउथ चाइना सी, चाइना के साउथ में साउथ चाइना सी। यहाँ पर फिलीपींस आपके आइलैंड आते हैं और फिलीपींस के निकट आता है फिलीपींस सी, फिलीपींस के निकट आता है फिलीपींस सी, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। उसके बाद यहाँ पर आ जाओ साउथ में, हाँ जी, यहाँ पर, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर लिखा हुआ है अरेबियन सी, अरब सागर, ठीक है। यहाँ पर आता है हमारा, ये इंडिया के पास है, इंडिया के वेस्ट में अरेबियन सी, अरेबियन सी। उसके साथ साथ और भी सी पढ़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ, ठीक है, ये थोड़ा विजिबल हो जाए। हाँ जी, यहाँ पर देखो ये आता है आपका मेडिटेरियन सी, जो कि एशिया के साथ भी थोड़ी बाउंड्री बनाता है, भूमध्य सागर जिसे हम कहते हैं। और ये जो ब्लू कलर की छोटी सी बाउंड्री दिख रही है ये है कैस्पियन सी, विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील भी कहते हैं कैस्पियन सागर झील, कैस्पियन सी, मेडिटेरियन सी। और ये आता है रेड सी, ये बिल्कुल लंबा लंबा लंबाई में है रेड सी। कौन सा सी है? रेड सी। अरेबियन सी मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, ठीक है। Arabian sea, Red Sea, Caspian Sea, ये है बीच में ब्लैक सी। ये सारे के सारे यूरोप प्लस एशिया के बीच बाउंड्री का काम करते हैं, Caspian Caspian Sea, Black Sea और मेडिटेरियन सी, ठीक है, जिसे हिंदी में कहते हैं भूमध्य सागर, रेड सी। इतनी बात आपको पता चल गई। नॉर्थ में भी सी आते हैं बट वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है फॉर, ठीक है, तो वो उनसे एग्जाम में कभी क्वेश्चन नहीं आता, तो ज़्यादा जो चीज़ों से क्वेश्चन नहीं आता उसमें क्यों पढ़े हम, तो आपको पता चल गई। उसके बाद बात मैंने आपको सभ्यताएं कराई थी, तो यहाँ पर देखो आ, ये आपकी थोड़ा वो कर लेते हैं। हम्म यहाँ पर आती है हमारी पामीर की गांठ, माउंटेन्स दिखा देती हूँ मैं आपको। ये पामीर है, ठीक है, ये पामीर है। पामीर से देखो एक ब्रा एक ये आ गई हिंदू कुश, ये लिखा हुआ है हिंदू कुश, ठीक है। एक ये इधर आ गई सुलेमान, देखो लिखा हुआ है सुलेमान, हिंदू कुश सुलेमान, ठीक है, सुलेमान। अब इधर आ जाओ, यहाँ पर आती है एक तियान शान, ये लिखा हुआ है तियान शान, तियान शान। एक इधर आ जाती है क्यून लून, क्यून लून, ये रही क्यून लून शान, क्यून लून। और एक ये आ जाती है कराकोरम, जो कि हमारे इंडिया में पड़ती है कराकोरम। और एक आ जाती है हिमालय, हिमालय, कराकोरम, क्यून लून, तियान शान, हिंदू कुश, सुलेमान, ये सारी की सारी पामीर की पठार से ही कहीं ना कहीं से निकलती हैं, ठीक है। तो इनको आप ध्यान रखोगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। और इसके बाद बाद अगर हम बात करें, देखो ये आपकी माउंट एवरेस्ट है, बिल्कुल आपको दिखा, नेपाल के अंदर पड़ती है माउंट एवरेस्ट। ये रही माउंट एवरेस्ट, नेपाल के अंदर संसार की सबसे ऊंची चोटी 8850 मीटर, आप यहाँ पर इसको देख सकते हो। ये है इंडो गंगाटिक प्लेन एरिया, जिसे इंडो गंगाटिक यानी गंगा नदी का प्लेन एरिया, गंगा सतलुज का मैदान भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर आ जाती है सतलुज रिवर, ठीक है, यहाँ पर आ जाती है आपकी ये सतलुज रिवर और यहाँ पर गंगा, दोनों मिलकर एक प्लेन एरिया बनाते हैं जिसे गंगा सतलुज भी कहते हैं। इतनी बातें हमें समझ में आ गई। ये हमारे सारे के सारे आइलैंड आ जाते हैं जो कि आपकी साउथ ईस्ट एशिया में पड़ते हैं। फॉर एग्जांपल देखो सुमात्रा आइलैंड, ये मलेशिया है, ठीक है। और इसके अलावा यहाँ पर साउथ में आते हैं एक्चुअली, बिल्कुल थोड़ा और जूम होता हो तो मैं करूँगी। हाँ जी, ये आता है आपका जकार्ता, जावा, ये रहा बाली, लोम्ब, ये रसुम, ठीक है।
हाँ ये आपका आता है सुमवावा, लेशर, सुम्बा, रोटी, तो ये तिमोर, ये सारे के सारे आइलैंड आते हैं साउथ ईस्ट एशिया के अंदर, ठीक है, जो कि मैंने आपको अच्छी तरीके से अपनी वीडियोस में कवर अप करवाया हुआ है। इसके साथ साथ देखो आपको डेजर्ट की बात करें तो एक तो ये आपको डेजर्ट मैंने बता दिया है गोबी डेजर्ट, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद एक और डेजर्ट आता है तकला माकन डेजर्ट, टकला माकन डेजर्ट, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैंने अपनी चैनल पर desert in world, desert of world के नाम से वीडियो भी बना रखी है, तो उस वीडियो में आप देख सकते हो, आपको कंटिन्यू Continent Series वाली ही playlist में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप देख सकते हो इन सारी चीज़ों को, आ, पूरा डिटेल से पढ़ सकते हो डेजर्ट को, ठीक है। और उसके साथ क्या रह गया भाई, आई थिंक कुछ नहीं रहा, मैंने आपको सब कुछ सब कुछ बता दिया है। आ, एशिया के मैप में जो भी कुछ इंपॉर्टेंट था वो हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। मैंने पहले ही कहा था वीडियो छोटी रहेगी। तो देखो ये रेड रेड डॉट है, ये आपकी यूराल माउंटेन है, ये आपका कैस्पियन सी है, और यहाँ पर काकेसस माउंटेन है, ये लिखा हुआ काकेसस, और ये ब्लैक सी है। उसके साथ यहाँ पर कुछ कंट्रीज़ आ जाती हैं और ये आपकी आती हैं अरेबियन कंट्रीज़। तो ये सब कुछ बाउंड्री का काम करती हैं यूरोप प्लस एशिया के बीच में। तो ये था भाई आपका एशिया कॉन्टिनेंट, जो मैंने आपको थोड़ा बहुत मैप पर भी दिखा दिया है। पॉलिटिकल मैप इसलिए नहीं पढ़ाया क्योंकि पॉलिटिकल मैप ऑफ एशिया मैं आपको डिटेल में पढ़ा चुकी हूँ, एक एक कंट्री वहाँ से हम बिल्कुल डिटेल में कर चुके हैं, ठीक है। तो इसलिए मैंने वहाँ पर आपको चीज़ें नहीं कराई। उसके साथ साथ आप एक चीज़ और देख लो, जो एशिया है वो आपका कहाँ पर कैसे पड़ता है, लैटिट्यूड में बात करें तो देखो ये है जीरो डिग्री और एशिया के ये कॉन्टिनेंट एशिया, सॉरी ये जो आइलैंड एशिया में ही आते हैं, तो यहाँ पर जो लास्ट लोकेशन लाइन टच करती है एशिया को वो है दस डिग्री साउथ, दस डिग्री साउथ, और ऊपर जो लास्ट लाइन टच करती है वो है अस्सी डिग्री नॉर्थ। तो लैटिट्यूड की बात करें तो दस डिग्री साउथ से लेकर अस्सी डिग्री नॉर्थ के बीच में आपका एशिया कॉन्टिनेंट फैला हुआ है, ठीक है। तो ये यहाँ पर आ जाता है आपका पूरा ये एशिया कॉन्टिनेंट, जिसमें जो इम्पोर्टेंट माउंटेन थी, डेजर्ट थे, रिवर्स थे, वो मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। इसके अलावा ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहता है। तो ये छोटी सी वीडियो थी, आई थिंक आपको अच्छी लगी होगी। तो फिर मिलेंगे, तब तक आप इन सारे इन्फॉर्मेशन को अच्छी तरीके से कवर अप कर लेना। अगर वीडियोस अच्छी लग रही है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब कर लेना मेरे चैनल को फ्यूचर्स में ऐसी ही वीडियो लेने के लिए। Have a nice day.